अगर पास हो गए तो आपको बुलाया जाएगा पीईटी के लिए, जिसे फिजिकल टेस्ट कहा जाता है, फिजिकल टेस्ट एंड स्टैंडर्ड्स। जिसे कहा जाता है बेटा फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, पीईटी। हालांकि याद रखिएगा यह सिर्फ क्वालिफाइंग होता है, सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग होता है और कुछ नहीं, इसके मार्क्स नहीं जोड़े जाते हैं। और यह ऐसा होता है कि हर इंसान इसे कर सकता है, कोई बहुत बड़ा नंबर नहीं है। मैं बताता हूं क्या करना होता है। देखो, अगर आप पुरुष हैं तो आपकी हाइट 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए और महिलाएं हैं तो 157 सेंटीमीटर। तो बेटा मेल के लिए 165 और फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, ठीक है। हाँ जी, चेस्ट जो है 81 टू 86 सेंटीमीटर फीमेल्स में, दैट इज नॉट एप्लीकेबल। अब देखो बेटा चार चीजें हैं, 100 metre race, 800 metre race, long jump और शॉट पुट। 100 मीटर रेस के लिए आपको 16 सेकंड दिए जाएंगे पुरुषों को, महिलाओं को 18 सेकंड। बेटा मैं आज के तारीख में काफी मोटा हो चुका हूं, 34 साल का हूं, I am 34 years old, लेकिन आज भी मैं 13 सेकंड में 100 मीटर्स भाग सकता हूं। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल कर सकते हैं, याद रखिएगा। 800 मीटर रेस के लिए 3 मिनट 45 सेकंड लड़कों को और महिलाओं को 4 मिनट 45 सेकंड। लॉन्ग जंप 3.5 मीटर, महिलाओं को 3 मीटर, और शॉर्ट पुट जो 7.5 किलो के आसपास होता है, यह 4.5 मीटर फेंकना होता है, यहां महिलाओं को नहीं। सो आप कह सकते हैं कि मेल्स को जो है, मेल्स को 4 टास्क दिए जाते हैं और फीमेल्स को जो है बेटा 3 टास्क दिए जाते हैं। तो पुरुषों के 4 टास्क हैं और महिलाओं के 3 टास्क हैं, क्योंकि महिलाओं को जो है बेटा शॉर्ट पुट फेंकने की आवश्यकता नहीं है, याद रखिएगा। सो पुरुषों को जो है 100 मीटर, 800 मीटर, लॉन्ग जंप और शॉर्ट पुट 4 चीजें, जबकि महिलाओं को 100 मीटर, 800 मीटर और लॉन्ग जंप, शॉर्ट पुट फेंकने की आवश्यकता नहीं होती है, याद रखिएगा, ठीक है। ओके बेटा, रिंकी राजपूत एक सेंटीमीटर हाइट है, तो मुझे लगता है कि थोड़ा मुश्किल होगा आपके लिए, याद रखिएगा। शॉर्ट पुट होता नहीं है बेटा, एक गोला होता है, आपको ऐसे रखा जाता है, यूं करके यूं करके यूं फेंकते हैं, आपने देखा होगा, ठीक है। हाँ जी, हरीश कुमार देखा नहीं है, गोला होता है ऐसे लगाकर यूं फेंका जाता है। हाँ जी, क्या बात है, देखो मैंने करके भी दिखा दिया, अब तो मजा आया कि नहीं आया, ठीक है। ये फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट सिर्फ क्वालिफाइंग है, ये क्वालिफाई करना कोई भी टफ काम नहीं है, ऑलमोस्ट सारे लोग कर लेते हैं, याद रखिएगा, ठीक है, सारे लोग कर लेते हैं। और अगर कट ऑफ देखा जाए, <clears throat> इसके अलावा इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा जो कि 150 मार्क्स का होगा, आपका इंटरव्यू होगा इसके बाद 150 नंबर का, तो 150 नंबर का आपका इंटरव्यू होता है, ठीक है, हाँ जी। तो 150 नंबर का इंटरव्यू है, तो 450 का आपका भैया वो है रिटर्न और 150 का इंटरव्यू है। अब बता रहा हूं सब कुछ, वैभव शर्मा सुनिएगा।